प्रशाषन के लिए जाना चाहते थे और दिला प्रशाषन का भी इंटर्जाम न कर पाई थी तो मेरा तो एक तो कहना है कि जिदा प्रशाषन ने किया है वो काफी किया नहीं है उनके तरफ से तो एक कमजोरी नजर आई है क्योंकि कानूनी तरीके से सामाजिक तरीके से परंपरा तरीके से आप किसी भी नजरिये से देखे तो यह सिर्फ एक दर्शन की बात थी और मेरा हख भी है वहां जाके दर्शन करना और प्रशाशन मेरे हख को कायम नहीं रख पाई और अंत में जैसे आप सब काफी लोग थे रात को जैसे हम सब लोगवां इखटा हुए थे दर्शन के लिए और फिर वो अंदर से पत्राव भी हुआ फिर भी प्रशाशन ने पत्राव के खिलाएं तक मेरी जानकारी में है कि अभी तक तो उन्होंने कुछ नहीं किया इसके लिए भी और जहां तक अंदर जाने की बात थी दर्शन के लिए वो ऐसे ही कह रहे थे कि हम गेट कैसे खौलेंगे तो अभी जो है उन्होंने नोटिस कल रात को नोटिस दिया है कि वो आज फॉस मंगा रहे हैं तो अब ये देखने की बात है ये प्रशासन जो नोटेस उन्होंने लगाया है उसके वो काम करें के नहीं करें अब आप देख सकते हैं कि पत्राव हुआ है और जो पारंपरिक और कानूनी हक है मेरा उसका भी वो हक भी नहीं है नहीं मिल रहा है मुझे और प्रशासन के रही हम क्या करें गेट के से खुण लें तो अब आप खुद अंदास लगा दें कि ये वाजिब कारण है या एक बह अब यह मैं कहा हूंगा कि जो एंटायर पैलेस कॉंपलेक्स है जो ट्राइबूनल का ओर नाइटीनेटीवन का जो उसे कि खिलाव कोई अपील पेश नहीं हुई थी और जो कुछ साल पहले हमारे पारेवारिक सूट जो चल रहा था ये पूरा प्रॉपर्टी जो है एच्वर प्रॉपर्टी मानी गई है और लेट माना ना भगवत सिंग जी ने पी अपने वसियत में ये जो एच्वर के डेक्ल कर दिया कि पारिवारिक संपत्य है और जहां पूजा कर स्थरले आप ऐसे भी नहीं रोग सकते हैं तो मेरा तो पूरा हख बनता है कि मैं वार्जात के धोग लगाउं और खानूनिस्टी तो यही आपका जो परंपरा है दोनी की दर्शन कर्मा उस्ते बाद एकलिंदी की द अधिया और तो आप लोगों का आगी का रूज में उस्ता है तो परंपरा की बाते में एक थोड़ा सा हिस्ती में बता दूँ के जब एकलिंदी मंदिर धुनी से पुरान आये धुनी जब धुनी माता यह धुनी का सल यहां जब हुआ जब हुआ जब उद्यपूर बसा है अधिया नोटिस तो उनने दिया था कल तो अब एकलिंदी तो जाना है पाई 하고 जयाज़़ तर कली जाएगे और जो नोटिस paste है वह है अगा की हैं वह जए हासे यह Gargi Pisa सब्सक्राइब कर देखें वह विल की बात कर रहा है और जो नोटिस में लिखा है एक कॉर्ट और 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 जो कॉर्ट रेकॉर्ड उसके खिलाफ है कि इसक्राइब मेरे तरफ से क्रीवार का सदेंसे हो तुमेरे तरफ सस cry अगर मैं नहीं कर पाता हूं तो यह तो प्रशासन के खेलिए और ऐसे नोटिस बेज करना और यह जो अखबार वाले ऐसे नोटिस चाप भी लेते हैं कि यह तो एक अंगली जी में कें अपसर्ड है कि कोई मंदिर में क्रिमिनल ट्रेस्पास कैसे कर सकता है वो तो मंदिर में दर्शन के लिए गाएं कर दूनी दर्शन को लेके आपका क्या रुख रहेगा और कई जेके पे लग्राय की समठ्शक अब उद्यपुर की तरफ आ सकते हैं कानून मेवेस्ता के लिए मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं कि एक तो मैं सब को धन्यवाद देता हूं कि आप सब लोग ने मुझे साथ दिया और मुझे खुशी है कि मेवाद के लोग गलत चीज के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं लेकिन आवाज उठानी है लेकिन खानून को अपने हाथ में नहीं लेना है वो तुम्हें सपश कर देता हूं और धूनी का दर्शन अगर ये पहले इस सब लड़ाई जगड़ा ना हो इसलिए मैं पैलिस में जाई नहीं रहा हूं चाहिए आप सभी लेको पता होगा लेकिन क्योंकि कर ले खास अफसर सा इसलिए धोग देने के लिए जाना में संदश्ता रहुषे था एक तरह से परंपरा भी है रीट है तो इसलिए मुझे ज अब जो वारता में बात चल रही थी वह जो वारता करते वही कह सकते हैं कि सही है कि गलत लेकिन यह बात मेरे पास भी आई थी कि पहले कुछ दस गाड़ी फिर पांच लोग फिर दस लोग फिर तीन लोग तो मेरे ख्याब से सही क्या है एक्चुली यह सीरिस प्रोपोसल था कि सिर्फ समय ज्यादा समय लेने के लिए कि लोग ठक जाएंगे इसके बात थेंकी जाए जी थी वह सच क्या है तो मैं नहीं कि अगे का आवान तो नहीं है जो लोग आ रहे हैं उनके अपने दिल से आने हैं मन से आने हैं जो आएंगे तो सबसे पहले यह कि जो कल तै हुआ था राग को कलेक्टर ने ओर्डर की 145 का है उस पे वो कायम रहे और आगे करवा ही करें और एक चीज यह भी है कि जैसे मैंन विल की बात करें और बात बात चल रही थी किसके साथ बात चल रही है जो कि अगर कोई भी अपना हक विल के सूर मांगता है या विल की बात होती है तो वो एक्जेक्यूटर है आज तक एक्जेक्यूटर तो सामने आया है को इसी और से बात हो रही है तो इसलिए यह भी एक खेच्छ होबमी investment यह परीवार में ? परीवार के साहथ भी जा सकता हूँ जो हमारे साथ पेडियों तक जुड़े हैं ?। तो इसनले इसमें कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए और वह समय हो अगर लोग साथ में जाएंगे विसे तर ले तो लेकर नहीं जाएगा लेकिन जो जितने भी लोग साथ में वो जाना चाहिए आप पतनी सांसद हैं, इतने शक्षम पदों पर आपकी सरकार होते हुए भी अजर प्रशाशन इस सरकार से पंबू दिखाई दे रहा तो क्या आपको लगता है कि इसके पिछे कहीं कोई उपर खाने से दबाव की रहादी भी पेली जा रही है। अब यह जो प्रशाशन ने कर जो धील बताई है, मैं तो यही वर्ड यूज करूंगा धील बताई है। और अगर यह बताते रहते हैं तो ऐसे जैसे आपने प्रशन पूछा है, ऐसे प्रशन तो जरूर उठेंगे। अब यह तो दूर बागे पूर्ण ने के जब कॉर्ट में मामरा जाता है वो लंबा खींची जाता है। लिचिन कॉर्ट का रस्ता तो सब के लिए खुला है, तो जाएंगे तो जाएंगे। जैसा कि आप कह रहे हैं कि आप लगातार किसी विवाद से बशने के लिए उस अगर्शन से दूर रहे, वगर आज की परंपरा का हिस्सा है, इसले वादाना जूरी है। जैसा कि आप दूसरे पक्ष से अपील करना जाएंगे कि परिवाद एक हैं, परंपराओं का निर्वान सभी की जिम्मेदारी हैं, तो मीडिया के बख्ष में बे कह देता हूं कि पहले सुप्रीम कौर्ट में कुछ साल पहले आदेश किया था कि आप मीडियेशन के जरिए आप अपनी बातें पर्ष कर दें, मतलब सुझा दें, तो एक कुछ महीने उसमें भी चले गए, लेकिन उस मीडियेशन में भी कुछ नतीजा नहीं निकला है, और तो अभी उसके आगे जब रूबरू बात हुई थी, और तब भी कुछ अंडिस्टैंडिंग नहीं होई प तो उसके साथ वो क्या बात करें फिर उसके आगे, तो मीडियेशन के लिए अगर आपस में कुछ समझोता हूँ, वो तो हमेशा बैतर ही होता है, लेकिन जब किसी का रूख ऐसा हो तो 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 आगे क्या बात करें, विचारनी विश्य बनगाता है, विचारनी भी है, और य इनरसेंस बहुत डुक्षी बात है, कि ऐसी चीजों में ऐसी घटना होती है, यह तो होना ही नहीं चाहिए, यह तो है तो डुक्षी बात है. ठीक्षी किराद.